Hello everyone, this is Pradeep Verma the commerce guru. स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel commerce study zone में। तो आज का ये वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत बड़े बदलाव, हमारे टैक्स सिस्टम में एक काफ़ी बड़ा बदलाव लाने की बात कल पीएम नरेंद्र मोदी ने की है और उसी पर बेस्ड आज का ये वीडियो है। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है एंड काफ़ी इंपॉर्टेंट है और साथ ही साथ वीडियो में हिंदी मीडियम में भी एक्सप्लेनेशन है, साथ ही साथ English में भी है। तो ध्यान से देखिएगा वीडियो को, एंड तक देखिएगा, काफ़ी कुछ आपको जानने को मिलेगा। और साथ ही साथ अगर आज आपने पहली बार इस चैनल पर विजिट किया है तो ज़रूर से ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो।
Like a Hellcat.
तो सबसे पहले हम स्टार्ट करने वाले हैं हिंदी में, तो आइए स्टार्ट करते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरुवार यानी 13 अगस्त 2020 को ईमानदार टैक्स पेयर्स के सम्मान में ट्रांसपेरेंट टैक्सेशन, मैंने आपको अलग से हाईलाइट भी करके दिखा दिया है जिसके बारे में खास बातें हमें करनी है, ऑनरिंग the honest platform को लॉन्च किया। इस प्लेटफॉर्म में Faceless Assessment, कुछ टर्म्स भी सामने आए हैं जिसका एक्सप्लेनेशन आपको वीडियो में मिलने वाला है। Faceless Assessment, Faceless Appeal और Taxpayers Charter जैसे बड़े रिफॉर्म शामिल हैं। सरकार ने Faceless Assessment और Taxpayers Charter आज से लागू कर दिया। मतलब कि कल पीएम मोदी ने ये अनाउंसमेंट दिया और साथ ही साथ ये बता दिया कि कल से ही Faceless Assessment और Taxpayers Charter लागू कर दिया गया, जबकि Faceless Appeal की सुविधा 25 सितंबर यानी दीनदयाल उपाध्याय जी के जन्मदिन से पूरे देश भर में नागरिकों के लिए उपलब्ध हो जाएगी। तो जो तीसरा रिफॉर्म है यानी कि हमारा Faceless Appeal, उसको आज से नहीं लागू किया गया है, उसको 25 सितंबर से लागू किया जाना है दीनदयाल उपाध्याय जी के जन्मदिन के शुभ अवसर पर। इस मौके पर पीएम मोदी ने कहा कि अब टैक्स सिस्टम भले ही फेसलेस हो रहा है, लेकिन टैक्स पेयर को ये फे, ये फेयरनेस और फियरलेसनेस का विश्वास देने वाला है। अब जानते हैं एक चीज regarding transparent taxation, basically highlights क्या रहा, उन हाइलाइट्स को हम थोड़ा देख लें। नए रिफॉर्म से कम होगा सरकार का दखल। सुप्रीम कोर्ट में 2 करोड़ रुपए तक के केस सुने जाएंगे। टैक्स कानून को सरल बनाने पर होगा फोकस। ये है कुछ खास बड़े हाइलाइट्स रिगार्डिंग ट्रांसपेरेंट टैक्सेशन। अब वन बाय वन सभी मुद्दों पे बात करेंगे हम। तो पहला मुद्दा, नए रिफॉर्म से कम होगा सरकार का दखल। देखिए क्या बातें लिखी हैं।
पीएम मोदी ने इस मौके पर कहा कि, तो पीएम मोदी ने कल अपने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जो इन्होंने इंट्रोडक्शन दिया रिगार्डिंग द न्यू रिफॉर्म्स, वो क्या कहा उन्होंने, तो कहा कि देश का ईमानदार टैक्स पेयर राष्ट्र निर्माण में बहुत बड़ी भूमिका निभाता है। जब देश के ईमानदार टैक्स पेयर का जीवन आसान बनता है, वो आगे बढ़ता है, तो देश का भी विकास होता है, देश भी आगे बढ़ता है। आज से शुरू हो रही नए व्यवस्थाएं, नई सुविधाएं मिनिमम गवर्नमेंट मैक्सिमम गवर्नेंस के प्रति हमारी प्रतिबद्धता को और मजबूत करती है। ये देशवासियों के जीवन से सरकार को, सरकार के दखल को कम करने की दिशा में भी एक बड़ा कदम है। ये नए भारत के नए गवर्नेंस मॉडल का प्रयोग है और इसके अच्छे नतीजे देश में देखने को, देखने में आ रहे हैं। देन दूसरी बात उन्होंने कही, सुप्रीम कोर्ट में दो करोड़ तक के केस सुने जाएंगे। अब इस बारे में उन, उनका क्या कहना था, तो प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि भारत के टैक्स सिस्टम में फंडामेंटल और स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स की ज़रूरत इसलिए थी क्योंकि हमारा आज का ये सिस्टम गुलामी के कालखंड में बना। तो ये जो टैक्स सिस्टम हम फॉलो कर रहे हैं, अभी कर रहे थे कल तक, वो गुलामी काल में बना हुआ था और फिर धीरे धीरे विकसित हुआ। आज़ादी के बाद इसमें यहाँ वहाँ थोड़े बहुत परिवर्तन किए गए, लेकिन ज़्यादातर सिस्टम का चार्टर वही रहा। अब हाई कोर्ट में एक करोड़ रुपए तक के और सुप्रीम कोर्ट में दो करोड़ रुपए तक के केस की सीमा तय की गई है। तो एक बड़ा चेंज आपके सामने है, मैंने अलग कलर से इसको हाईलाइट कर दिया ऑलरेडी। विवाद से विश्वास जैसी योजना से कोशिश ये है कि ज़्यादातर मामले कोर्ट से बाहर ही सुलझ जाएं, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि हमारे देश में कोर्ट की स्थिति कैसी है, कितने सारे कोर्ट केस में पेंडिंग पड़े हुए हैं। तो इसीलिए वो चाहते हैं कि बाहर कोर्ट से ही बाहर मामला सुलझ जाए। टैक्स प्रणाली को सिम सिम सिमलेस, पेनलेस, फेसलेस बनाने की कोशिश है। नाउ अगला मुद्दा, Taxpayers Charter बड़ा कदम। देखिए अब इस बारे में उन्होंने क्या कहा, तो पीएम मोदी ने कहा कि Taxpayers Charter भी देश की विकास यात्रा में बहुत बड़ा कदम है। अब टैक्स पेयर को उचित, विनम्र और तर्कसंगत व्यवहार का भरोसा दिया गया है। यानी आयकर विभाग को अब टैक्स पेयर की गरिमा का संवेदनशीलता के साथ ध्यान रखना होगा। अब टैक्स पेयर की बात पर विश्वास करना होगा। डिपार्टमेंट उसको बिना किसी आधार के ही शक की नज़र में नहीं देख सकता है। देन अगली बात, टैक्स देने में सक्षम लोग आगे आए। तो पीएम मोदी की एक बड़ी अपील थी लोगों से, देशवासियों से। पीएम ने कहा कि बीते छः सात साल में इनकम टैक्स रिटर्न भरने वालों की संख्या में करीब ढाई करोड़ की वृद्धि हुई है, लेकिन ये भी सही है कि 130 करोड़ के देश में अभी भी बहुत कम है। तो हमारे देश की जो जनसंख्या है उसके हिसाब से जो वृद्धि हुआ है इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने वाले लोगों में, वो बहुत मान्यूट सा है। स्टिल एक अच्छा पॉजिटिव साइन है ये। इतने बड़े देश में सिर्फ डेढ़ करोड़ लोग ही इनकम टैक्स जमा करते हैं।
जो टैक्स देने में सक्षम है लेकिन अभी वो टैक्स नेट में नहीं है, वो स्वप्रेरणा से आगे आए, यह मेरा आग्रह है और उम्मीद भी। तो पीएम मोदी ने यह आग्रह रिक्वेस्ट किया है और वो एक्सपेक्ट करते हैं कि जो अब तक टैक्स स्लैब में आते हैं लेकिन टैक्स नहीं पे कर रहे हैं, वो सेल्फ मोटिवेट होकर के टैक्स पे करें। Then tax कानून को सरल बनाने पर फोकस होगा। देखिए इस पर क्या कहना है इनका। इससे पहले बुधवार को, जस्ट एक दिन पहले, वित्त मंत्रालय में एक बयान में कहा कि टैक्स रिफॉर्म टैक्स रेट में कमी करने और डायरेक्ट टैक्स कानूनों के सरलीकरण पर फोकस कर रहा है। आयकर विभाग के कामकाज में दक्षता और पारदर्शिता लाने के लिए सीबीडीटी की ओर से कई कदम उठाए गए हैं। हाल ही में शुरू की गई दस्तावेज पहचान संख्या यानी कि डीआईएन के जरिए आधिकारिक कम्युनिकेशन में अधिक पारदर्शिता लाना भी इन उपायों में शामिल है, जिसके तहत विभाग के हर कम्युनिकेशन या पत्र व्यवहार पर कंप्यूटर जनरेटेड एक यूनिक यूनिक डिन होता है। इसी तरह करदाताओं के लिए कंप्लायंस को ज़्यादा आसान करने के लिए आयकर विभाग अब पहले से भी भरे हुए आयकर रिटर्न फॉर्म उपलब्ध करा रहा है, ताकि पर्सनल टैक्स पेयर्स के लिए कंप्लायंस और भी अधिक सुविधाजनक बनाया जा सके। इसी तरह स्टार्टअप्स के लिए भी कंप्लायंस मानकों को सरल बनाया बना दिया गया है। तो कुल मिलाकर के टैक्स कानून को सरल बनाने के ऊपर जोर दिया जा रहा है। अब जैसा कि आपने देखा कि तीन वर्ड्स पर बात हो रही है, तो आइए उन वर्ड्स को हम जानें, उनके डिटेल्स में जानते हैं। तो पहला वर्ड हमारे सामने आया Faceless Assessment. तो ये क्या है? तो फेसलेस का अर्थ है करदाता कौन है और आयकर अधिकारी कौन है, उससे कोई मतलब नहीं होना चाहिए, यानी एक तरह से आइडेंटिटी हाइड करने की बात। पहले आयकर विभाग जांच करता था, लेकिन अब किसी भी राज्य का अधिकारी कहीं भी कहीं की भी जांच कर सकता है। ये सब भी तय होगा कि कौन सा टैक्स असेसमेंट कौन करेगा। साथ ही असेसमेंट से निकला रिव्यू किस अधिकारी के पास जाएगा ये किसी को भी पता नहीं चलेगा। बिल्कुल कुछ वैसे ही जैसे आप सभी हम लोग बोर्ड एग्जामिनेशन का पेपर देते हैं तो पेपर कौन बना रहा है हमको नहीं मालूम, कौन किसकी कॉपी को चेक कर रहा है वो भी नहीं मालूम, लेकिन काम हो रहा है, वैसे ही बिल्कुल समझ लीजिए आप। इससे आयकर अधिकारियों से जान पहचान बनाने और दबाव बनाने के हथकंडे नहीं चलेंगे, क्योंकि ऐसा हम देखते थे कि ऐसा होता था कि इनकम टैक्स ऑफिसर्स के से अगर किसी के पहचान है तो वो अपने आप को काफ़ी हद तक सेव कर पाता था, लेकिन अब ऐसा कर नहीं सकेंगे आप, क्योंकि आपका रैंडमली किसी से भी रिव्यू किया जा सकता है। इतना ही नहीं, इस कदम से गैर जरूरी मुकदमे से भी बचा जा सकता है।
Then दूसरा वर्ड आया आपका Faceless Appeal. अब ये क्या है? तो Faceless Appeal की सुविधा 25 सितंबर से उपलब्ध होगी। इसके बारे में ऑलरेडी हमने वीडियो में देखा। इसके जरिए करदाता अपील कर सकेंगे। Faceless Appeal का मतलब है कि अपील करने वाले शख्स की जानकारी अधिकारी को पता नहीं चलेगी। ठीक है, तो जो शख्स जो है अपील कर रहा है उसकी जानकारी अधिकारी को पता ही नहीं चलने वाली है कि आखिरकार किसकी कंप्लेन है, किस कौन अपील कर रहा है। सब कुछ कंप्यूटर के माध्यम से तय होगा, यानी इसके जरिए किसी चहेते के पास अपील को नहीं भेजा जा सकता। यानी कुल मिलाकर के जो फेवरेटिज्म कह सकते हो आप, वो चीज़ हटाने के ऊपर बल दिया गया ताकि पार्शियलिटी ना हो सके बिल्कुल भी। Then तीसरा वर्ड हमारे सामने आया Taxpayers Charter. Taxpayers Charter देश की विकास यात्रा में एक बड़ा कदम है। इस संदर्भ में पीएम मोदी ने कहा कि ये करदाता के अधिकार और कर्तव्यों को संतुलित करने में मदद करेगा। करदाताओं को इस स्तर का सम्मान और सुरक्षा देने वाले बहुत ही कम देश हैं। अब भारत भी उनमें से उनमें से एक शामिल हो गया है। करदाताओं पर विश्वास करना होगा। इस चार्टर में करदाता से कुछ अपेक्षाएं भी की गई हैं। करदाताओं के लिए कर का भुगतान करना और सरकार के लिए कर लेना जिम्मेदारी है। टैक्स से ही सिस्टम चलता है और बड़ी आबादी के प्रति देश अपना फर्ज निभा सकता है। तो यही है आपका Taxpayers Charter. तो ये हो गया आपका हिंदी वर्जन में वीडियो का सारा डिटेल। अब हम English सेक्शन में एंटर करने जा रहे हैं, तो अब आगे इसके डिटेल्स English में होंगे, ठीक है। तो ध्यान से अब इसको भी सुनिएगा, तो आपको होप्स हो कि वो सारी बातें अच्छे से क्लियर हो जाएं। तो देखिए, PM Modi launches a platform for transparent taxation honouring the honest. ये है आप जो न्यूज़ में आज देख रहे होंगे सुबह से। Faceless Assessments Highlights में Faceless Appeal and Taxpayers Charter, already हमने वीडियो के पिछले ही सेक्शन में इसको अभी अभी एक्सप्लेन किया है। Any assessment other than exception outside faceless scheme will be invalid. No intrusive and survey action by field officer. On only investigation wing and TDS wing can after approval by officer of the level of chief commissioner or above. ये कुछ Highlights हैं, हम इनके डिटेल्स में जाएंगे अभी वीडियो के एंड सेक्शन में। नेक्स्ट देखिए क्या है, Faceless Assessment and Appeal. Objective क्या है? Imparting greater efficiency, transparency and accountability, eliminating physical interface between the taxpayer and the tax officer. सबसे बड़ी बात जो बार बार निकल के आ रही है वो यही है, इनडायरेक्ट फिजिकल इंटरफेस जो होना था टैक्स पेयर और टैक्स ऑफिसर में, जिससे पार्शियलिटी हो सकती थी, वो चीज़ बिल्कुल भी हटा दिया गया है। तो फीचर्स में आइए देखिए क्या है।
A selection only through system using data analytics and AI. Then dynamic jurisdiction, abolition of territorial jurisdiction. Then automated random allocation of case. यही बात वही हम बता रहे थे, जैसे कि बोर्ड एग्जामिनेशन कॉपियां किसी भी एग्जामिनर के हाथ चली जाती है, we never know कि कौन चेक करने वाला है, तो पार्शियलिटी नहीं होती है, वही सेम बात है। Next one is central issuance of notice with document identification number, that is DIN. No physical interface, no need to visit income tax office. आप ऑफिस ही नहीं जाओगे तो किसी ऑफिसर से आपको जान पहचान बढ़ाने की जरूरत ही नहीं है और ना ही किसी तरह की आपकी असुविधा होंगी, ना कोई पार्शियलिटी होगी। Team based assessment and team based review. Then draft assessment order in one city, review in another city and finalization in the third city. देखिए बहुत बड़ी बात यहां पर आपके सामने है कि draft assessment order in one city, review another city, और जो फाइनलाइजेशन ऑफ होगा वो थर्ड किसी अनदर सिटी में होगा, यानी कि कहीं से भी कोई पार्शियलिटी चांसेस ही नहीं है। एंड then आते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, objective fair and just order. And the last one, two third of man power is utilized for faceless and balance for other functions. ठीक है, तो ये हो गए हमारे रिगार्डिंग New Tax System के कुछ समरी, शॉर्ट समरी, और अब डिटेल्स हम जानेंगे कि what PM Modi says about all these. तो वन बाय वन उनके सेंटेंसेस को हम लेने वाले हैं। देखिए उन्होंने क्या क्या कहा है। Taxation honouring the honest, a new system of twenty first century tax system has been launched on thirteenth of August 2020, that is on yesterday, that is on Thursday. The facility of faceless appeal will be available for citizens across the country from 25th September. Today, as the tax system is becoming faceless, today that refers to yesterday, as per PM Modi statement, that is that was today. It is giving confidence to the taxpayer of fairness and fearlessness, says PM Modi. The emphasis is on making every rule law, policy people-centric and public-friendly. This is the use of new governance model and the country is getting its result, says PM Modi. Next, what he says, the honest taxpayers of the country play a big role in nation building. When the life of an honest taxpayer becomes easy, then the country also develops, says PM. In the last 6 years, government's focus has been banking the unbanked, securing the unsecured, and funding the unfund, unfunded. Today, a new journey is starting in the way, in a way, honoring the honest. तो उन्हीं सब सीरीज में एक और भी आपके सामने आ गया, honoring the honest.
The facility of faceless appeal will be available for citizens across the country from 25th of September. Today, as the tax system is becoming faceless, it is giving confidence to the taxpayer of fairness and fearlessness. From power-centric to people-centric and public-friendly approach, every rule, law and policy is taken out of the process. This is the use of new governance model of New India, and the country is getting happy results as well. New arrangements and new facilities starting today. It strengthens our commitment toward minimum government and maximum governance. This is a big step in the direction of reducing interference of the government in the life of the countrymen. Fundamental and structural reform were needed in the tax system of India because our system was created during the period of slavery, but it evolved slowly. Post-independence, a lot of changes were made, but the system largely remained the same, says PM. Compliance, compliance is also difficult where there is a complexity. If the law is very clear, then the taxpayer is happy as well as the country. This work has been done for some time, like GST has come by replacing dozens of taxes, says PM. Along with the complexities of the producers' procedures, tax has also been reduced in India. Tax is now zero on income of rupees 5 lakh. In the remaining slab, the, the tax has come down. We are one of the lowest tax consuming countries in the world in terms of corporate tax, says PM. Our effort is that our tax system should be seamless, painless, faceless. Seamless means that the tax administration should work to solve the problem instead of confusing every taxpayer. Taxpayers' Charter is, is also a big step in the country's development journey, says PM. Those who are able to pay tax but are not paying taxes should come forward with self-motivation. This is my request, says PM Modi. And the taxpayers is now assured of fair, courteous and national behavior. That is, the income tax department now has to take care of the taxpayers' dignity sensitively. So ये थे आज के इस वीडियो में सारी जानकारी रिगार्डिंग कल के अनाउंसमेंट के तरफ जो कि पीएम मोदी ने की थी रिगार्डिंग न्यू टैक्स स्ट्रक्चर। और होप सो कि आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा हो, और अगर सारी जानकारी आपको अच्छी लगी है, इंटरेस्टिंग लगी है, तो वीडियो को लाइक करें, अपना फीडबैक Comment Section में दें और साथ ही साथ अपने कॉन्टैक्ट में इसको शेयर जरूर करें। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।